प्यारे विद्यार्थियों, आप सभी का चैनल पर हार्दिक स्वागत है। कक्षा 10 का राजस्थान का इतिहास एवं संस्कृति का अर्धवार्षिक परीक्षा प्रश्न पत्र जो हमारे पास है, ये ओरिजिनल पेपर है। इसका अध्ययन करना शुरू करें उससे पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, घंटे का निशान दबाकर ऑल बटन पर क्लिक करते हुए अन्य साथियों को शेयर कर दीजिए। देख सकते हैं राजस्थान का इतिहास एवं संस्कृति 70 अंकों का है। सभी प्रश्न करने अनिवार्य है, सभी प्रश्नों के अंक उनके सामने हैं। प्रश्न नंबर 1, कालीबंगा राजस्थान के किस जिले में स्थित है? सीकर, जयपुर, गंगानगर, Hanumangarh. ये Hanumangarh में है। दूसरा, निम्न में से कौन पंच पीरों में शामिल नहीं है? पाबूजी, गोगा जी, रामदेव जी, तेजा जी। तो इसमें पाबूजी भी है, गोगा जी भी है, रामदेव जी है, लेकिन तेजा जी नहीं है। द. प्रश्न नंबर 3, बोरला नामक आभूषण स्त्रियां कहाँ धारण करती है? बोरला नामक आभूषण स्त्रियां कहाँ धारण करती है? नाक, कान, सिर, हाथ। तो ये सिर में धारण करती है। प्रश्न नंबर 4, राजस्थान में कपिल मुनि का मंदिर स्थित है? कोलायत, जयपुर, देशनोक, सवाई माधोपुर, यानी कोलायत बीकानेर में। ए उत्तर हो गया चौथे प्रश्न का। प्रश्न नंबर 5, बनी ठनी किस चित्र शैली की विशेषता है? किशनगढ़, मारवाड़, चावंड, कोटा। तो यह है किशनगढ़ की। कौन सी की? किशनगढ़ की। पांचवें का उत्तर है ए। आगे बढ़ते हैं प्रश्न नंबर 6 की ओर। और प्रश्न नंबर 6 क्या है? निम्न में से कौन सा त्योहार ईसाई धर्म से संबंधित नहीं है? Good Friday, Christmas, Easter, Nowruz. Good Friday, Christmas, Easter, Nowruz. तो नौरोज नहीं है। प्रश्न नंबर 7, कृष्णा कुमारी किस राज्य की राजकुमारी थी? मेवाड़, जयपुर, मारवाड़, बीकानेर। तो ये मेवाड़ की थी। प्रश्न नंबर 8, धन्ना किसके शिष्य थे? कबीर, रामानाथ, पीपा, दादू। धन्ना किसके शिष्य थे? ये प्रश्न आप मेरे ध्यान में नहीं है। प्रश्न नंबर 9, अमोबा किस रंग से मिलता जुलता है? काला, खाकी, भूरा, लाल, क्या है पता नहीं, आप चेक कर लो। प्रश्न नंबर 10, राजस्थान के कबीर किसे कहा जाता है? आप गूगल पर सर्च कर सकते हैं। शायद दादू दयाल को राजस्थान का कबीर कहा जाता है। 10वें का ए होना चाहिए। प्रश्न नंबर 11 देखो क्या है, राजपूतों की अग्निकुंड से उत्पत्ति का सिद्धांत किसने दिया था? तो ये दिया था चंद्रबरदाई ने, ए 11 का। और आगे 12 से लेकर 17 तक आपको रिश्ता है। रानी पद्मिनी रावल रतन सिंह की पत्नी थी। किसकी थी? रावल रतन सिंह, मेवाड़ के रावल रतन सिंह की पत्नी थी रानी पद्मिनी। तो ये हो गया 12 का। फिर 13 का, विश्नोई संप्रदाय के प्रवर्तक जाम्भोजी का जन्म कहां पर हुआ था? जाम्भोजी का जन्म कहां पर हुआ था? शायद पीपासर गांव में हुआ था, बीकानेर के। 14, दांतों के बीच सोने की कील जड़वाना कहलाता है। दांतों के बीच, ये शायद दांतों के बीच एक आभूषण होता है सोने का, पता नहीं है, आप सर्च कर लेना। प्रश्न नंबर पंद्रह, बूंदी में कजली तीज का पर्व कब मनाया जाता है? बूंदी में कजली तीज का ये भाद्रपद माह में मनाया जाता है। कौन से माह में? भाद्रपद, अपने राजस्थानी में भादवा जिसे कहते हैं। प्रश्न नंबर सोलह, सोजत मेहंदी के लिए प्रसिद्ध है। सोजत मेहंदी के लिए प्रसिद्ध है। प्रश्न नंबर सत्रह, करणी माता का मंदिर देशनोक बीकानेर में स्थित है। करणी माता का मंदिर देशनोक बीकानेर में स्थित है। आगे देखिए प्रश्न नंबर अठारह, राजस्थान के आदिवासी समाज का सबसे बड़ा मेला कहाँ लगता है? शायद बेणेश्वर धाम डूंगरपुर है, बाकी आप और भी सर्च कर सकते हैं, कई मेले लगते हैं। थेवा कला किस जिले से संबंधित है? प्रश्न नंबर बीस, दिवेर का युद्ध कब हुआ, किन के बीच हुआ था? ये ध्यान में है। दिवेर का युद्ध है वो महाराणा प्रताप के सेनापति अमर सिंह तथा अकबर के सेनापतियों के बीच में हुआ था, जिसमें जहांगीर सेनापति था। और इस युद्ध के दौरान जो इस युद्ध के दौरान अकबर का एक सेनापति था, उसका नाम था सुल्तान खां, जो अकबर का चाचा था। उस पर महाराणा प्रताप के सेनापति अमर सिंह ने भाले से इस प्रकार से प्रहार किया था कि भाला सुल्तान खां को चीरते हुए, घोड़े को चीरते हुए जमीन में जा धंसा था। और ये पंद्रह सौ बयासी में युद्ध हुआ था। दिवेर का युद्ध कब हुआ था? पंद्रह सौ बयासी में हुआ था। प्रश्न नंबर इक्कीस, राजस्थान में धार्मिक आंदोलन प्रारंभ करने का श्रेय किसे जाता है? प्रश्न नंबर बाईस, राजस्थान में वस्त्र छपाई के दो बड़े केंद्रों के नाम लिखो। प्रश्न नंबर तेईस, मुस्लिम समुदाय के तीन पर्वों के नाम लिखो। तीन पर्वों के नाम मुस्लिम समुदाय के लिख सकते हैं आप, ईद उल फितर, ईद उल जुहा, मुहर्रम, तीन हो गए, ईद उल फितर, ईद उल जुहा और मुहर्रम। प्रश्न नंबर चौबीस, राव राजा प्रताप सिंह के समय कौन से दो चित्रकार जयपुर से अलवर आए थे? प्रश्न नंबर पच्चीस, जीण माता मंदिर किस जिले में स्थित है? सीकर जिले के अंदर रेवासा गांव में जो पहाड़ी है अरावली की, वहां पर जीण माता का मंदिर है। प्रश्न नंबर छब्बीस, मीराबाई का विवाह कब हुआ, किसके साथ हुआ था? मीराबाई का विवाह कब हुआ, किसके साथ हुआ था? तो देखो पूरा कन्फर्म तो नहीं है, लेकिन लगभग ये है कि मीराबाई का विवाह 1516 ईस्वी के अंदर मेवाड़ महाराणा सांगा के पुत्र भोजराज के साथ हुआ था। मीराबाई का विवाह मीराबाई का विवाह मेवाड़ महाराणा के पुत्र यानी मेवाड़ महाराणा सांगा के पुत्र भोजराज के साथ लगभग 1516 ईस्वी में हुआ था। प्रश्न नंबर सत्ताईस, राजस्थान के चार उत्पाषाणकालीन स्थलों के नाम लिखो। प्रश्न नंबर अट्ठाईस, मांडना के चार विषयों के नाम लिखो।
प्रश्न नंबर उनतीस, किशनगढ़ चित्रकला शैली की विशेषताएं लिखो। प्रश्न नंबर तीस, तीस तीज त्योहारा बावरी ले डूबी गणगौर, इस पंक्ति की व्याख्या क्या है? तो इस पंक्ति की व्याख्या है कि तीज, तीज जो आपके चैत्र महीने के अंदर आती है, नहीं तीज चैत्र महीने वाली नहीं है, ये सावन की हरियाली तीज है उसको है। जो तीज होती है उसमें त्योहार शुरू होते हैं। तो तीज त्योहारा बावरी, यानी बावरी मतलब वापिस आई, तीज है वो त्योहारों के साथ आई है। ले डूबी गणगौर, और गणगौर के बाद त्योहार समाप्त हो जाते हैं, तो ले डूबी गणगौर यानी गणगौर के बाद कोई भी त्योहार नहीं आता, तो ये इसका अर्थ होता है। प्रश्न नंबर इकतीस, मुगल काल में राजस्थान की सामंत प्रथा में क्या परिवर्तन दृष्टिगोचर हुए? मुगल काल में राजस्थान की सामंत प्रथा में क्या परिवर्तन दृष्टिगोचर हुए? प्रश्न नंबर बत्तीस, लोक देवता रामदेव जी पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखो। लोक देवता रामदेव जी पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखो। लोक देवता रामदेव जी दो तंवर जाति से थे, इनके पिता का नाम अजमल जी था, माता का नाम मेणादे था, इनकी पत्नी का नाम नेतलदे था, और ये समाज सुधार के कार्य करने लगे थे। राजस्थान के एकमात्र ऐसे लोक देवता जो कवि भी थे। चौबीस बाणियां इनकी रचना है। सांप्रदायिक सद्भाव के लिए प्रसिद्ध है। तो आप टिप्पणी लिख सकते हैं आराम से रामदेव जी पर। इनको पीरों का पीर कहा गया है। प्रश्न नंबर तैंतीस, लहरिए के विभिन्न प्रकारों पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखो। लहरिया विभिन्न प्रकार का होता है, सतरंगी लहरिया, पचरंगी लहरिया, जो आपने सुना होगा, झीणो झीणो उड़े रे लहरियो, इस प्रकार से बहुत सारे गाने भी हैं। प्रश्न नंबर चौंतीस, कठपुतली कला पर टिप्पणी लिखो, जो छोटी छोटी कठपुतलियां होती हैं। प्रश्न नंबर पैंतीस, कान्हड़देव अलाउद्दीन खिलजी के संबंधों पर प्रकाश डालिए। कान्हड़देव जालोर का चौहान शासक था और अलाउद्दीन खिलजी, इनके बीच में खूब संघर्ष हुआ था। प्रश्न नंबर छत्तीस, संत राणा बाई को दूसरी मीरा क्यों कहा जाता है? प्रश्न नंबर सैंतीस, बच्चों के विभिन्न आभूषणों का उल्लेख कीजिए। बच्चों के विभिन्न आभूषणों का उल्लेख कीजिए। प्रश्न नंबर अड़तीस, गणेश्वर सभ्यता किस जिले में वह किस नदी के किनारे स्थित है? गणेश्वर सभ्यता किस जिले में वह किस नदी के किनारे स्थित है? प्रश्न नंबर उनचालीस, दादू दयाल की जीवनी व शिक्षाओं पर विचार लिखो। दादू दयाल की जीवनी व शिक्षाओं पर विचार लिखो। प्रश्न नंबर चालीस, हुरडा सम्मेलन क्यों असफल हुआ, कारण सहित समझाइए। प्रश्न नंबर इकतालीस, राजस्थान के वस्त्र उद्योग की प्रमुख विशेषता लिखो। प्रश्न नंबर बयालीस, फड़ कला पर लेख लिखो। प्रश्न नंबर तियालीस, राजस्थान के तीन प्रमुख मेलों का वर्णन करो। अब देखो, अगर आपको बड़ा देखो पांच अंकों का प्रश्न है और यदि आप पांच अंकों का प्रश्न लिखना चाहते हो तो आपको बड़े मेले का वर्णन करना होगा, और बड़े मेले का वर्णन करोगे तो आप देख सकते हैं हमारे राजस्थान में प्रमुख बड़े मेले लगते हैं। एक तो Hanumangarh के गोगामेडी में गोगा जी का मेला लगता है, जो बहुत ही बड़ा मेला है, एक महीने तक लगता है। तो एक मेला उसका वर्णन कर दो। दूसरा मेला आप, क्योंकि आपको गोगा जी के बारे में खूब सारा नॉलेज है, दूसरा मेला आप कर दो जैसलमेर जिले की जो पोकरण तहसील है उसका रामदेवरा रूणेचा, जहां बाबा रामदेव जी का मेला लगता है, तो वो भी एक बहुत बड़ा मेला लगता है, भादु भाद्रपद माह के अंदर ही लगता है। तो आप उसकी चर्चा कर सकते हैं और उसके बारे में आप डिटेल से लिख सकते हैं। इसके अलावा अब हम चलते हैं देवियों के अंदर। तो देवियों में आप करणी माता बीकानेर, करणी माता देशनोक बीकानेर का जो मेला है नवरात्रों में लगता है, वो बहुत बड़ा मेला है और करणी माता के बारे में आप इतिहास बता सकते हैं। तो तीन मेलों का आप बढ़िया तरीके से वर्णन कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर तीन मेले बताने और प्रश्न देखो पांच अंकों का पूछा गया है। ये ओरिजिनल पेपर है। और राजस्थान के स्त्री पुरुषों द्वारा धारण किए जाने वाले आभूषण पर लेख लिखो। राजस्थान के स्त्री पुरुषों द्वारा धारण किए जाने वाले आभूषणों पर लेख लिखो। देखो बहुत सारे आभूषण, दोनों में इसको ये करना भैया थोड़ा दे रखा है। तो आभूषण, स्त्रियों के आभूषणों की बात करें तो बहुत ज्यादा है भी, जैसे सर का बोरला हो गया, शीश फूल हो गया, और गले के अंदर गलसरी है, टेवटा है, आड़ है, है ना, इस प्रकार से टेवटा है, मोती बड़का, कानों के अंदर कुंडल वगैरह होते हैं, नाक में लौंग वगैरह होता है, झुमके होते हैं, और जैसे हाथ में पूंछी हो गई है, बंगड़ी हो गई है, ये सारी क्या आभूषण है स्त्रियों के। इसके अलावा जैसे नाक में नथ होती है, पैरों में पायल होती है ये, और हाथों में अंगूठी वगैरह, और पैरों में भी बिछियां वगैरह होती है, तो इनका आप वर्णन कर सकते हैं। पुरुषों के अंदर भी देखो, पुरुषों में भी कानों के अंदर लौंग वगैरह होते हैं, बालियां वगैरह कानों में पहनी जाती है, गले के अंदर चेन पहनी जाती है, हाथ में कंगन भी पुरुषों के द्वारा पहना जाता है। तो इन आभूषणों की आप चर्चा कर सकते हैं। देखो चौवालीस, राजपूतों की उत्पत्ति को लेकर विभिन्न मतों का परीक्षण लिखो। तो राजपूतों की उत्पत्ति को लेकर देखो, कोई तो कहता है कि राजपूतों की उत्पत्ति है वो हवन कुंड से हुई है, कोई कहता है कि अन्य जातियों के मिश्रण से हुई है भी, जिससे अलग अलग जातियां अलग अलग कार्य करती थी और उसके बाद वो अपने आप में राजपूत हो गए थे। कोई कहते हैं कि मध्य एशिया से आए हुए हैं। तो इनके बारे में आपको टिप्पणियां वगैरह करनी होती है। और अगर ये नहीं करते तो राजस्थान के पंच पीरों पर लेख लिखो। अब पंच पीरों पर लेख लिखना ये आसान है ऊपर वाले की तुलना में। आसान कैसे है? देखो पंच पीरों में कौन कौन शामिल है आपको पता है। पंच पीरों में शामिल है पाबूजी। कौन शामिल है? पाबूजी। और मैं आपको बता देता हूं पंच पीरों में शामिल है, एक तो है पाबूजी, थोड़ा छोटा लिखता हूं, पाबूजी, गोगा जी, रामदेव जी, हड़बू जी, पाबू जी, गोगा जी, रामदेव जी, हड़बू जी और मांगलिया मेहा जी, मांगलिया मेहा जी। पाबू जी एक, गोगा जी दो, रामदेव जी तीन, हड़बू जी चार और मांगलिया मेहा जी पांच।
ठीक है।
पाबू जी राठौड़ थे, गोगा जी चौहान थे, रामदेव जी तंवर थे, हड़बू जी सांकला थे और मेहा जी मांगलिया ये सांकला थे।
ना बस सही है
अब देखो इनके बारे में आपको डिटेल से पहले पाबू जी के बारे में, फिर गोगा जी के बारे में डिटेल डाल दो, फिर रामदेव जी के बारे में, हड़बू जी, इनके पिता का नाम, माता का नाम, इस प्रकार से आप इनका विवरण लिख सकते हैं।
ठीक है ऐसे ही बढ़िया है तो। बात करिए पेट पर खुद
और पूरे पेपर का उत्तर हम अभी हमारे पास पेपर पहुंचा है, इनको सर्च करके हम रात्रि को वीडियो बना देंगे, सुबह तक आपके पास पहुंच जाएगा पूरे पेपर का।
हम्म। हाँ जी हाँ ठीक है तो।
प्यारे विद्यार्थियों, ये ओरिजिनल पेपर है, आज का पेपर है, बीकानेर से हमें प्राप्त हुआ है। वैसे तो हर जिले का अलग-अलग पेपर होता है, फिर भी क्या पता इनमें से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, क्योंकि किताब तो उसी किताब से उठाया गया है जो पूरे राजस्थान में एक ही किताब है, तो राजस्थान में एक ही किताब है।
हम्म।
महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण प्रश्न यहाँ पर पूछे गए हैं। तो प्यारे विद्यार्थियों, हम इसके उत्तर का वीडियो भी बनाएंगे।
हम्म।
आपने इस वीडियो को अंत तक देखा, इसके लिए तो बहुत बहुत धन्यवाद। यदि हमारा ये वीडियो आपको पसंद आया तो इसको लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिए। बहुत ही मेहनत के साथ वीडियो बनाया है और वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें अगर आपने नहीं किया है तो।
नाना। ओ नाना। नाना।
अगले वीडियो की नोटिफिकेशन यानी सूचना के लिए आप घंटे का निशान दबा दीजिए और ऑल बटन पर क्लिक कर दीजिए ताकि आने वाले सभी वीडियो की सूचना आप तक पहुंच जाए।
वीडियो कॉल करे पहले नाना नाना करे करे वीडियो कॉल चेक
प्यारे विद्यार्थियों, हम उत्तर वाले वीडियो के साथ आपसे रूबरू होंगे और इसके अलावा कक्षा 10 के कंप्यूटर का पेपर भी उत्तर सहित हम बनाने वाले हैं और स्वास्थ्य शिक्षा का जो कल पेपर होने वाले हैं, कई जगहों में तो हो गए हैं और कई जगहों पर कल पेपर होने वाले हैं। कंप्यूटर का पेपर है, राजस्थान के इतिहास और संस्कृति का पेपर हो गया और एक हो गया आपके स्वास्थ्य एवं शारीरिक शिक्षा का, और इनका आप अध्ययन करना। तो प्यारे विद्यार्थियों, नए वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।